पूरों के बंदन तूटेंगे, फागुन की ये बोली है, गाल गुलाबी होंगे सबके, हर्यारों की टोली है, कविताओं के रंग बरसेंगे, वेंग भी चुटीले होंगे, बुरा नमानो होली है, होली है, आज होली है, ABP News के दरसकों को होली की हारदिक सुपकामना है, और साथ में चुकी लोग सबाचुनाओ के आगाज हो चुका है, जनता जनारदन आप देख सकते हैं, हर चेहरे पर एक मुस्कुराठ है, होली के रंग, उमंग और तालियों के साथ, देखिए, होली को जो होली का तेवहार है, पूरे विश्व में मनाये जा रहा है, और हर कोई होली के स्तेवहार में अपने आपको रंग में और भंग में और हर तरह से लीन होना चाहता है, तो ABP News आपको दिखाने आज लाया है, कवियों का वो संग्राम, जो लोग सबाचुनाओं से पहले, कविताओं के रंग में, आखिर किस तरह का होली का रंग चड़ेगा, तो उसको लेकर मैं आपको दिखाता हूँ, ये पूरा एक पैनल है, जिसमें इटावा, और और आसपास के शहर से कवी लोग मौजूद हुए हैं, हम इन सबसे तारुक कराते हैं, सबसे पहले मेरे साथ कवी जो हैं, वो रजनी आए हैं, रजनीस तरपाठी हैं, अवनीस तरपाठी हैं और बहुत सारे कवी आए हैं, सबसे पहले रजनीस तरपाठी हैं, अवनीस हमारे साथ हैं, इसके साथ साथ गोपाल जी औरहिया से आए हैं, शिव गोपाल आए हैं, प्रतीक्षा है हमारे साथ और गोविंद जी आ के लिए लिए देखिए सूबहे से ही लोग इखटे हो रहे हैं और तालियों का साथ है इनका और कविताओं YouTubers का सात में किस तरह की कविताओं होंगी किस तरह की चुटीले व्यंग होंगे लोगसवा चुनाओं को लेकर हम इन कवियों से जानते हैं सबसे पहले तो मैं अवनीज के पास आता हूं अवनीज आज क्या आप खास लेकर आए हैं और किस तरह का रंग भरेंगे आज होली पर चुनाओं का समय है और आपकी आलत भी मुझे गठवंदन की तरह लग रही इं जंता इसाब मांग रहे जो वादे करेते हैं वो पूरे हो रहे हैं कि नहीं ही हो रहे हैं अच्छा अब को सुनातَ हूं क्ढ़े सब्स्रेंदों बात करना है जतना याद हो सकते अथना आप रिपीटकरना मेरे साथ और जोगी रहाpped तेल की कीमत इतनी बढ़ गई मुझ से निकली हाए अरे तेल की कीमत इतनी बढ़ गई मुझ से निकली हाए तेल डलाने मैं जनता का तेल निकलना जाए जोगीरा सारा रारा जोगीरा सारा रारा अच्छा अब कुछ लोग कहेंगे कि दो रुपए कम तो की है यही इनकी स्टेजरी है सुन और अभी जो गटनग्रम हुआ कि डाट पड़ी SBI को जल्दी डेटा लाए आप लोग भी अगर SBI में गए होंगे तो यह बात पकड़ेंगे sudah लगी SBI को जल्दी डेटा लाए अरे डांट पड़ी SBI को जल्दी डेटा लाए बेचारे employee उनके लंच नहीं कर पाए जोगी सब्सक्राइब और अब गोपाल से जानता हूं आप क्या लेकर डियां पहली तो सभी को होली की बहुत-बहुत शुब कामना है और यह की प्रसंता से प्रसंता से रंग रगाए अपकी बार हुली में अपकी वार हुली में राम चंदर जी आये हैं और पहली बार होली में आये हैं कि प्रसनता से रंग लगाए अपकी बार होली में जैस्री राम कीरतन गाए अपकी बार होली में द्वेस कपट सब दूर करो तन्मन पावन कर लो सिया राम जी लोटाए हैं अपकी बार होली में और ये कि चड़ी भंग की उमंग चड़े होली संग संग बड़े पीआरे लगते बजे ढूल मर्दंग उठें अंग 감 같이 रॉंग वचायर लगते कौन कौन प्यारा लगता है कि छिड़ा फालूगनी कि हो तो हार स्युकार कर लेना जीत अपनों की हो तो हार स्युकार कर लेना दिलों में दिलों से भेद मत रखना किसी भी जातका अब की बार होली में पूरा पूरा तेवहार कर लेना तो देखिए जिस तरह से तेवहार की बात कर रहे हैं आपके पास आज क्या खास है चुकि आप जिस तरह से मैं देख रहा हूं बहुत देर से आप तयारी कर रहे थे तो किस तरह का खास और रंग और लेकर आए हैं हमारे डेश की असली जो होली है वो गाउं की होती है और मैं ठेट देआती हूँ और मैं अपने गाउं की बिल्कुल गाउं की होली तो दरसक भी सुनना चाते हैं ऐसा आखिर क्या है कि जो लोग अब परंपराओं से दूर होते हैं कि कोरे कल संके सर गोरो रंगी सजनिया चोली तारी दैदे सारी नाचे मारे आंक तै गोली लोग लाज घूटी पे टांगी मर जादा सभारी और रंगू लीचे करे अगारो सरहज पर गई भारी सरहज पर ग लोग भंजा ड़ार एप आट रहामें पठके मरसाज के टंगी और यग इन गोरी के अपसाजन द घाौरो भांगल सांने सब गाँ Nonche жд Campbell chaos degree कि पुम्ह्चर के जा धूट गई पिछकारी पनगर्पें सब महída definitely थानी-दयमちゃु खारी फिंधा शाइं याज स्वार्ष्म लंगुर गई कोई तोकास दोकेशु द्वारन द्वारन रंग बरसे फिर लगे संग में तीका देशी ठर्रा मार फको नुआ बीड़ा पांट चबाएं चट्री मट्री और पिछगियां घरगर जाकर खाएं चुपचोरी जस्यों कमने भी खुब लुटाए हीरा खुब लुटाए हीरा अहोरी के तिवहार पे मतलत जिस तरह से ग्रामीड परिवेश में किस तरह से होली होती है वहीं अब हम बात करते प्रतीक्षा मतलत किसकी प्रतीक्षा वो प्रतीक्षा जो आज कुछ राष्ट बात पे सुनाने वाली है क्या लाई है आप सबसे पहले तो मैं होली की शबकामनाई देना चाहूंगी हमारे सभी दर्शकों को और AVP News को शबकामनाई देते हुए कहना चाहूंगी चार पंगतिया प्रस्तुत करती हूं कि होली पे क्या है भावना मौका मुझे दिया हो दर्शकों से सामना मौका मुझे दिया एवी पी नियूज का है आभारेस लिए मैं देशकूं शुब कामना मौका मुझे दिया मैं देशकूं शुब कामना मौका मुझे दिया और होली पर क्या प्रस्तुत करती हूँ मैं क्या भावनाय लेकर आई हूँ कि कटुता भरी हो मन में उसे छोड़ दीजिये आपस का द्वेश नीबुसा निचोड़ दीजिये होली पे आज कामना प्रभु से यही मेरी तूटे हुए रिशतों को फिर से जोड़ लीजिये और क्या होता है होली रंगों की गुलालों की रंगोली हो मुबारक पागुन में नोक जोक की बोली हो मुबारक गालों पे सभी के मले गुलाल प्यार का अपने समूचे देश को होली हो मुबारक अपने समूचे देश को होली हो मुबारक क्या भावनाई लेकर आई हूं मैं कि रास्ट को नहीं बूलना चाहिए सैनिकों को पलकों पर अपनी बिठाएं हम उनके लिए करें सलामती दुआएं हम सरहद पे खून से जो सीचते हैं होलिया है फर्ज हमारा उन्हें न भूल जाएं हम है फर्ज हमारा उन्हें न भूल जाएं हम और एक छंद प्रस्त करती हूं बिलकुल बिलकुल जी तो मैं एक काना को याद करती हूँ एक पंक्तिया प्रस्तुत करती हूँ चंद प्रस्तुत करती हूँ कि अपने जनों पे जब कस्ट दीख पढ़ता तो कस्ट हरने को बन जाते गिरधारी हैं और योगियों के सिर्म और रास के रचय भए गोपियों के बीच बसे मोहन मुरारी हैं फूल से सुकोमल है किन्तु वक्त पढ़ने पे दुष्ट शिशुपाल है तुकाल चक्रधारी हैं और आसुओं से भींगी मीरा प्रेम से पुकारती तो नयनों में बस जाते ब्रिज के विहारी हैं यह है प्रतीक्षा और प्रतीक्षा ने जब गोपाल का नाम लिया है और गोविंद का नाम लिया है तो गोविंद की बात हो रही है तो हमारे साथ कभी गोविंद है बताईए जहां गोपाल गोविंद सब हो रहे हैं और आज रंग में रोग सराबोर हैं तो क्या लेकर आए हैं आप पुली का बहुत संदार मौका है और ABBP न्यूश के माध्यम से सभी दर्शकों को सभी देशबासियों को बहुत बहुत शुब कामना है निश्चित रूप से होली पर बहुत सारी कुछ समस्याएं भी हैं लेकिन मैं कहना चाहता हूँ कि सुख दुख दोनों रंग हैं इस जीवन के रंग सदा चलेंगे संग में होना नहीं उमंग और हुली की बात हो और ब्रज की बात नहों तो थोड़ा सा अधूरा अधूरा सा लगता है देखिएगा कुछ चंद ब्रज से जुड़े हुए कि भीतर भंग सो बाहर रंग सो गूरी के अंग प्रत्यंग रंग हैं और गूपिन ग्वाल की कौन का है पसु कीट पतंग बेहंग रंग हैं वे चड़ी हो रड़ दंग मचो सब एक तेक दबंग रंग हैं ओ फागों में ब्रज आयतर दे वो तव राधा कनाई के रंगें रंगे हैं हागोन में ब्रज आयत्र देवो तो राधा कनाई के संग रंगे हैं एक और छंद देखेगा इपीरे हरीरे गुलाले अभीर धरे हरे रूपेत्र भंग बने हैं और बीथन बीच परे कुछ ग्वाल की भंगे में जैसे अपंग परे हैं और ये कहालों कहाँ ब्रज की सूर चापी की क्रश्ण आनंग बने हैं और नैनन बान धरे मुसे कान का माने कनाई निसंग बने हैं और एक अपने पारंपरे खुली जो देखेगा जी बोजी राहे कछू छपन पारी की बोजी राहे कछू छपन पारी की होरी में किंतू की सोरी लगें बोजी राहे कछू छपन पारी की होरी में किंतू की सोरी लगें और भोरी लगें कछू कोरी लगें हूरे दंगे में गावू की गोरी लगें सोने से अंगे पैदन मोती से दंत हसीन मौलिती जोरी लगाएं और फागून के गुण का कहिए रंगे भाजी हमें खुद होरी लगाएं रजदी जी क्या है आपके पास आज खास? चुक है चुनावी माहौल है और हमें लगता है कुछ आप तयार करके भी आये हैं जे जे बिलकुल, सबसे पहले मैं ABP की सवी दप्रशकों को होली की बहुँ बहुँ शुप कामना है देता हूँ और चार पंक्तिया प्रसुत करता हूँ कि ये होली भी कुछ है विशेश, ये होली भी कुछ है विशेश, मैं राम हुआ संपूर देश, सर्यू को अपने राम मिले, रंगबास संती चवू और खिले, 22 के दिये भी ताजे है, अभी होली और दिवाली में इस बार कुछ ज़्यादा विशेश, समया नतराल नहीं रहा है, अभी आपने प्राण प्रतिष्चा में 22 तारीक को देखा था, इसने दिये जले के लगा मानो होली आ गई हो इस देश में, होली दिवाली आ गई हो, कि 22 के दिये भी ताजे है, मंदिर में राम विराजे है, मंदिर ने मतरा काशी की, लगता है राहे खोली है, फागुन जहां की दर्ती, जहां पे जन्मेर राम है, जहां सुबह बनारस वाली है और जहां अवद की शाम है, जहां ग्यान, विज्ञान, ध्यान, अध्यात्म, शक्ति और योग है. योग भोग के बीच संतुलन का अदबुत सयोग है वेद उपनिशत और पराणों से जिसकी पैचान है रिश्मुनियों का अमर देश है भारत वर्ष महान है वाह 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 बिल्कुल भारत देश महान है और अगर कवी सम्मेलन हमारा है हम लोग कवीयों की बात कर र क्या है खास आपका देखे ओली का तिहार निश्यत रूप से प्रेम और सौहर्द का त्रहार है मैं चार पंक्तियों से अपनी बात रखता हूं आप जटकते पटकते हुए भी लाते हैं कुछ ना कुछ तो वह क्या है वह भी है कि छोड़ दो ये कामकरोद भी अर्थ के विरो राम का था वतार की ये सब को सुनाईए और प्रेम से पुकारोगे तो चले आए भगवान इनसान चीजी क्या है आप ही बताईए और देखे अभी आपने बात की कि राम मंदिर बन गया सब कुछ हो गया लेकिन एक दर्द है एक कभी को और एक रास्टबादी विक्ति को ब तो राम का मंदिर अधूरा ही माना जाएगा मैं चारला हैं रखता हूं कि आखो में पानी लेकर गीत पाने आया हूं आखे पानी लेकर गीत सुनाने आया हूँ सीने में चिनगारी लेकर रीत निभाने आया हूँ दुनिया चाहे चुपी सादे मैं ना चुप हो पाऊंगा चोराहों पर चीखूंगा मैं खुले याम चिलाऊंगा एलान हमारा चस्पा कर दो दिली के दरवारों में मोधी तुम से एक निवेदन हाथ जोड़ करता हूँ मंचों की मर्यादा है बस इसी बात से डरता हूँ संतों की खाली जोली उनके मन से भर दो तुम पूज गोपाल मडी जी छह बार अंदोलन कर चुके पूरे देश की यात्रा कर चुके पैदल चल रहे हैं लेकिन मोधी जी अपने मन की बात कहते हैं हम संतों के मन की विवाद सुन ले ना कि गईया की संतों की खाली जोली उनके मन से भर दो तुम संतों की खाली जोली उनके मन से भर दो तुम गोव माता को राष्ट मात के पतपर सोवित कर दो तुम गईया को सम्मान दिला दो भारत भाग बिदाता का संबेदानिक दर्जा दे दो गईया को माता का कानूनों में फेर वदल कर सजा भी अच्छी खासी दो कानूनों में फेर वदल कर सजा भी अच्छी खासी दो मेरी इंकलाफ की सैली है मेरी भासा बड़ी बिसैली है हो सकता है जचे नहीं सायद तुमको पचे नहीं लेकिन मैं तो हर कीमत पर अपना धरम निभाऊंगा जब तक मेरी सांस रहेगी तब तक पीडा गाऊंगा एक मुदी जी से सारे लोग कुछ ना कुछ मांगते होंगे लेकिन मेरा मानना जी है कि इस देश में पहला काम ये करना चाहिए कि मा भारती को आस है ये आप से विश्वास है आप होसले को अपने बुलंद कीजिए ना सीजों को जुकाईए ना हाथियों मिलाईए ना बेतना की अगने को भी मंद कीजिए बद करो पापियों का दुष्ट अपरादियों का प्रीत वाली रीत देना मंद कीजिए और छोड़ दो विकास काम मंदिर योद्याराम पहले गद्दारों की फासी का प्रबंद कीजिए पोली पर दूसरे राउंड में क्या है इस दो लाइन से अपनी बात खतम करता हूं कि हमने जो बोला वो कर दिखलाया फिर कहता हूं सांची में अब लच्य हमारा यही है अगला रंग दिवस करांची में बहुत सही बहुत सही आप बताईए रजनीज भाई दो लाइनों में क्या है खास क्या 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 इस तरह बहुत महत्पूर्ण तोहार है और स्रंगार और प्रेम का तोहार मैं एक मुक्तक पढ़ता हूं अगर गो बोल देती है तो मिश्री घोल देती है हमेशा प्यार का उपहार ही अनमोल देती है हमारे मन के आंगन की उसे तुलसी समझ लो तुम क्या बात है क्या बात है प्रतिक्षा आप बताओ दो लाइनों में क्या और मैं दो होली पर दो लाइने ये प्रस्तुत करती हूं कि यह रंग रंगीला सा परवेश बताता आज होली है यह मौसम और रंगीला बेश बताता आज होली है कहीं गुजियां कहीं सखियां कहीं है भंग वाला रंग कहीं गुजियां कहीं सखियां कहीं है भंग वाला रंग पहुचता प्रेम मैं संदेश बताता आज होली है आज हो ली है आज हो ली बिल्कुल आप क्या आप बताइए कुछ थोड़ा परिवर्तन भी हुआ है गाउं के परिवेश में कि रूठे छूटे अपने देखे छुए बड़ों के पाओं भावी से काजल लगवाने लोटा अपने गाउं अभी गाउं में भी क्या हो रहा क्यो मायूसी च्छाई इतनी क्यों बदला परवेश पूछ रहा मैं आज स्वाहम से खुसियां कहां से कि लिपे पुते लिपे पुते मुखले नहीं दीखे फाग हो गई बंद और जहां रखी जाती थी होली कंडिये देखे चंद वाह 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 आप बदाव गोपाल भाई क्य है डोला निखिवी अपनी स्विया पता रहे थे कि यह बहींगाई व गएरा है तो मैं उसी पर मुक्तव को रहता हूं कि कुछ मरे बीमारी से तो कुछ दबाई से मर है हम लोगों ने भी बेखा कि बार बार जी लग रही हरे खाने वाले सामानों पर लग रही तो कुछ मरे बीमारी से कुछ दबाई से मरहे कुछ मरे कुवां से तो कुछ खाई से मरहे पीर पेट की किस्से कहें हम बाकी जो बचे वो महगाई से मरहे आप बताइए अब नीज भाई जिस तरह से राजनीत की भी बात हुई है कभी क्या राजनीत को देखकर चुनाओं को देखकर देख बिल्कुल बिल्कुल शुराई कि चाहे कितनी भी कठिन रहा चलनी पड़े खुद की इमेज को भी करना चलनी पड़े लेकिन ये नेता ही है जो जनता की सेवा करना नहीं छोड़ते चाहे इसके लिए ससुरी पार्टी बदलनी पड़े बहुत सब्सक्राइब बहुत सब्सक्राइब अब बताईए कि आपका क्या वी राजनीत को लेकर क्या आप कहने जा रहे हैं मैं फोली एक हर्श और उल्लास के ओहार है हमें उल्लासत रहना चाहिए और जब भी मन में अवसाद या कोई परेशानी आती तो हमें उम्मीद का किरन कभी नहीं चोड़नी चाहिए मैं बस एक अपने गीत का मुखड़ा और एक बिलकुर सुनाईए वक्त कैसा भी हो कल बदल जाएगा और इसका समय कम है मैं एक बंदिसका रख देता हूँ कि माना तम है घना रात लंबी सही छोड़ना ना कभी पर किरन आस की वक्त जो आज है कल रहेगा नहीं आज सूरज ढला कल निकल आएगा कैसा भी हो कल बदल जाएगा वक्त कैसा भी हो कल बदल जाएगा ये तो कवियों का कहना है और आखेर ये जो पीछे जनता जनारदन है जिससे ही सारा कुछ होना है कलरफुल ये जो पूरी होली है इसको लेकर सुबही से लोग होली खेल ले हैं और चुकि चुनाओं के जी सर मेरा नाम रोईत है और आज सभी कवी इस होली उस्सा पे हमारे यहां आए हैं और सभी ने अपने अपने विचार प्रस्तुत किये तो इसमें मैं भी दो लाइने जोड़ना चाहूंगा बिल्कुल बिल्कुल जोड़िए तो जैसे की होली अपना उस्सा के रंगों का त मेरा नाम लखी है मैं सभी को होली की बहुत हुआ आरे सुपकामना कहना चाहता हूं आप बताइए अवस्ती जी बहुत बहुत सुपकामना के साथ आप तो आगरा से चलके आए हैं पूरा प्रोग्राम आपने देखा कवियों का सम्मेलन चुकि इटावा से नाता है और कव आपके घर पर हो ताहिए ऐं और को आता है होली पर आज चुकि होली यह फोली फोसे हिल जाते हैं जिल जकिने मिलन तो रही है और मैं तो यह भी नियूज डेली दो तीन बार देखता हूं चुनाओ को देखते हुए किस तरह से आप चुकी चुनाओी रंग भी और होली का भी रंग जीना बहुत मुश्किल नफरत के दोर में मैं प्यार वाड़ता हूं कोई ले सके तो ले ले मैं बहार वाड़ता हूं तो आपने देखा यह जनता है और देखिए कभियों का पैनल है और यह जनता के साथ साथ हर किसी के चेहरे पर मुश्कुराहत आई है खिल खिला उठे हैं कैमरा मैन अमोल कठेरिया के साथ अमित मिश्रा, ABP News, इटावा